हेलो दोस्तो नमस्कार एसम किसी चानल में मैं आप सिब्लम का दिल से बहुत-बहुत सुगत करता हूँ तो दोस्तो यह आज के दिन का आखरी वीडिया है और जितने भी इंपोर्टन खबरे है सभी को हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे तो चले सबसे बहले फॉर्मेलेट की बात करें इंफोसिस का एडियर आल्मस्ट वन पसेंट तेज है आईसेसी बैंक हाफ पसेंट डाउन है एजडेफसी बैंक भी थोड़ा डाउन नजर आ रहा है विप्रो की बात करें बिल्कुल न्यूट्रल गेर पे कोई आगे पीछे नी और डॉक्टर रिडिस की बात क करें लग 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 चार से पाच पसंट की गिरावट देखने को आपे मिली थी सो कंपनी के नंबर की बात करें दोस्तों तो काफी इंप्रेसियों नंबर देखने को मिले नेट प्रॉफिट 93 पसंट जंप हो चुका है 30 करोड के आसपस सो डेफिनेटी कल के दीन के उटर के उपर काम कर रहा है जिसका नाम है new 450X यह दोस्तों मतलब हर कोई अगर देखा गए जिसमें ने का कि future oriented business में खुद को engage करने की कोशिच कर रहा है क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा growth हम लोगों को देखने को मिल जाती है नेक्स्ट अगर हम लोग आपे बात करें अगर आपको additional stake अगर बढ़ाना होता है किसी company में और भापे अगर आपकी बहुत ही ज़्यादा monopoly हो जाती है तो competition commission of India आपको restrict करता है बट फिलार अगर देखा गया है दोस्तों तो carried lane से related यहाँ पे टाइटन को हरी जंडी मिल चुके कि वो additional stake भी इनके purchase कर सकता है competition commission of India ने इनको यहाँ पे approval दे दिया और इसी का नतीजा है कि टाइटन में हम लोग को और गजब की तेज़ी देखने का आपे मिल रही है next अगर हम लोग बात करेंगे IEX कल के दिन अच्छी कासी buying बड़े players के और से हम लोग को देखने का मुली बड़ा माल उठाते वे देखने का आपे मिले है next अगर हम लोग बात करेंगे सुजलान एनरजी लगातार या पे lower circuit देखने को मिल रहे है कोई बड़ी बात नहीं देखे जो stocks में लगातार अपर circuit लगकर वो उपर जाता है तो नीचे भी गिरावट हम लोग को उसी प्रकार से देखने का आपे मिल जाती है so 45% का circuit कई दीनों से आपे लगातार हम लोगों को देखने को मिल रहे है ठीक है फिलाल अगर company की बात करें तो stage 4 में भी देखने का आपे मिल रही है और खास करके इस company के अगर हम बात करें तो बड़े player के और आप लोगों ने focus रखना चाहे कि क्या वो enter कर रहे है क्या average कर रहे है या फिर exit कर रहे है ठीक है वैसे तो पूरा detail तो हम लोगों को तब ही पता चलता है जब shareholding pattern complete तरीके से आपे revise के सामने आजाए और वो तो quarter के हिसाब से हम लोगों revise होते वे देखने का आपे मिल जाता है नेक्स्ट अगर हम लोग यहापे बात करेंगे रोसो तो cdsl यह सो cdsl एक ऐसी कंपनी है midsize की कंपनी जो की कमाल का performance दिखाती रहती है जिसका market के प्रती मतलब भरोसा है कि भाई बाजर बहुत ही भविशा में अच्छा performance करेगा निफ्टी 20,000 को टच किया था कभी भविशा में 30 को भी टच करेगा 40, 50, 60 को भी टच करेगा और डिमेदे में लोग यहापे market में आते रहेंगे तो cdsl में वो लंबी अवधी के लिए invested यहापे रह सकता है एक basic सा यह rule है हम सब लोग को यहापे पता ही है यहापे आप देख सकते है multiple time यह stock नीचे गिरा था जब जब भी बाजार में कमजोरी थी फिर bull रना है तो यह stock भी भागता है फिर कमजोरी आई फिर गिर गया फिर वापस recovery देखने को मिली है सो अभी हम कह सकते दोस्तों CDSL का जो performance है काफी अच्छा देखने को मिल रहा है and record breaking performance देखने को मिल रहा है मतलब CDSL become the first listed depository जिसमें हम कह सकते 10 करोड से ज़्यादा DMAT account register हो चुके है एक जमाना ऐसा था कि NSDL CDSL मिला कर 2 करोड से भी कम DMAT account हम लोगो देखने को मिलते थे and आज के दिन की बात करें अक्केला CDSL 10 करोड का DMAT account यहापे मतलब register लेकर यहापे बेटा हुए handle यहापे करता है और यह संख्या उनकी लगातार बढ़ते वे देखने को मिले thanks to discount brokers कि discount broking में अगर हम लोग बात करें जितने भी अभी नए DMAT account open होते हैं वो CDSL के अंडर ही हम लोगो open होते वे देखने को मिल जाते हैं आप जितना भी आपे buying selling यापे करते हो DP के हिसाब से अगर बात करें तो उसका Derek फाइदा CDSL को ही आपे मिलता है तो NSDL भी है बट NSDL पूराना हो चुका है ज़्यादा वहापे DMAT account मतलब पूराना जो है प्लियर उतने ही उनके पास चीजे देखने को मिल जाती है बाकि अगर देखा गए तो CDSL कमाल का performance यहापे दिखा आई रहा है तो इसी चीज़ के चलती CDSL आप देख सकते दूस्तों क्या शांदार performance यहापे रहता है नॉर्मल अगर देखा गए तो problem एक ही रहता है जैसे गिरेगा अच्छा नहीं लगेगा भागेगा हर किसी को अच्छा लगेगा गिरेगा अच्छा नहीं लगेगा भागेगा तो अच्छा लगेगा तो ऐसे करोगे तो हमेशा reverse gear में गाड़ी यहापे चलती रहेगी तो 7% डाउन ही देखने को मुला है बट एक बैकेंड में अच्छी खबर देखने को मिल रहे हैं वो है दोस्तो टेक्स्टाइल से बैन ड्यूस मतलब नेगेटिव पॉइंट हम लों को देखने को मिल रहे है बैन ड्यूस मतलब कैसे की बांगला देश की बात करें ठीके तो एक बहुत बड़ा टेक्स्टाइल का मार्केट है ठीकेंड वहाँ से सारी चीज़े हम लों को यहापे इंपोर्ट होती वे देख इसलिए आज टेक्स्टाइल वाली जो बाकी कंपनिया थी जो रौ मेटरेल में काम करती है उनके लिए बहुत अच्छा दिन था बट जो इनसे रिलेटेड सारी चीज़े पर्चेस करते उनके लिए थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट भी देखने का आपे मिल चुका है न 940 रुपे तक आएगा मतलब हम कल के हिसाब से बात करें तो 42% की गिरावाट की वो एक्सपेक्ट यहापे कर रहे है और कल के दिन तो अलड़ी ए स्टॉक 6-7% गिरते वे देखने को मिला और वही हैंगवर आज भी हम लोग को कंटीनी होते वे देखने को मिला है 4% के आसप नहीं भागी है मतलब आप देख सकते हैं साल बर का परफर्मस यह जो टेजी रेखने को मिली है यह कोई justify करने वाला reason है नहीं बस ऐसे स्टॉक भाग रहा है कोई fundamentals में बदला हुआ नहीं है यह को टक का मानना है ठीक है तो इसी चीज़ के चलते हम यहापे कह सकते कि दो दि करेगा यह एक देखने वाली बात यहापे जरूर होगी नेक्स्ट अगर हम लोग यहापे बात करेंगे दोस्तो तो nscbse yes nscbse यह दो एक्स्चेंज है आप सब लोग को यहापे पताई है और दोस्तो इनके international units भी हम लोग को देखने को मिल जाते है at gift की अगर हम लोग बात से related यहापे चीज़े हम लोग देखने को आप इसके उपर क्लिक कर लू तो आप देख सकते है कि gift nifty से related लोग को देखने को मिल रही है मतलब bsc INX के अगर हम लोग बात करें न nsc international के अगर हम लोग बात करें उनके merger की बात यहापे हो ठो ए projected ऐ गो नौर्म आपको पता होना यह एसी खबर यहापे सामने आ रही है ठीक है अभी होगा नहीं होगा वो देखने वाली बात है क्योंकि इसके पहले यह खबर हम लोगों को जुलाइ में भी देखने को आपे मिले थी तो वापस यह खबर सामने आती हुए देखने को मिल रहे हैं और स्वाय प्रेशों के हम लोगों को एक नई एंटिटी देखने को आपे मिल जाएगी जो इंटरनेशनल लेवल पर हम लोगों को काम करते वे देखने को मिल जाएगी ठीक है और उसमें भी इन दोनों कंपनिस को NSE और BSE को यहापे कुछ कैपिटल 100-200 करोड भी यहापे डालना पड़ेगा यह भ अगर हम लोग यहापे बात करें दोस्तो तो Tata Technology का IPO की बात करें तो लगातार ग्रे मार्केट प्रीमियम में हम लोगों को changes होते वे देखने को आपे मिल रहे हैं और वहापे भी आप देख सकते हो 377 मतलब अभी सुबह पहले तो हम लोगों ने 350 के आसपास देखा था फिर 355 के आसपास देखा था अभी 377 के आसपास ग्रे मार्केट प्रीमियम यहापे जाते वे देखने को मिल रहे हैं तो एबदम जबरदस परफॉर्मस Tata Tech के IPO में फिलाल तो देखने को आपे मिल रहे हैं काफी शांदार लिस्टिंग गेन यहापे मिल सकते हैं इसका पूरा मत को अलड़ी ग्रे मार्केट में यहापे दिखते हुए देखने को आपे मिल रहा है तो ठीक है दोस्तों जितने भी इंपोर्टन कवरे थी सारी आपे मिने कवर कर ले विडियो चल लगे तो चाहू तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो तो मिलते हैं कल तब तक के लिए बबाई कि अ झाल झाल